नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। आज हम बात करने जा रहे हैं एक ऐसे अस्पताल के बारे में जो हृदय संबंधी समस्याओं के लिए लोगों की पहली पसंद बना हुआ है। आज हम बात करने जा रहे हैं दिल्ली में स्थित जीबी पंत हॉस्पिटल के बारे में। अगर आप भी इस हॉस्पिटल में जाते हैं या अपना इलाज कराना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही लाभदायक होगा। तो इस वीडियो को पूरा देखिए ताकि आप इस अस्पताल में हृदय रोग संबंधी समस्याओं के लिए जब जाएं तो आपको किसी भी प्रकार की समस्या का सामना ना करना पड़े। इस वीडियो में हम आपको बारीक से बारीक छोटी छोटी हर एक जानकारी उपलब्ध कराएंगे, तो इस वीडियो को पूरा देखें। दिल्ली में स्थित जीबी पंत हॉस्पिटल एक सुपर स्पेशलिस्ट हॉस्पिटल है, इसलिए इसमें वे मरीज देखे जाते हैं जो कहीं और से रेफर करके यहाँ आते हैं। यानी अगर आप इस अस्पताल में अपना इलाज कराना चाहते हैं तो आपके पास किसी एमबीबीएस डॉक्टर द्वारा रेफर किया हुआ पर्चा होना चाहिए। उसी पर्चे के आधार पर आपका यहाँ पे Registration होगा। तो चलिए देखते हैं कि इस अस्पताल में Registration से लेकर के डॉक्टर तक आपको किन प्रोसेस को फॉलो करना पड़ता है और कैसे आप इस अस्पताल में जाकर के अपना इलाज करा सकते हैं। इस अस्पताल में इलाज कराने वालों की तादाद को देखते हुए अस्पताल प्रशासन ने यह फैसला किया है कि सभी मरीजों की एंट्री गेट नंबर आठ से कराई जाएगी, यानी गेट नंबर आठ से ही मॉर्निंग में सभी मरीजों की अस्पताल में एंट्री कराई जाती है, बाकी सभी गेट बंद कर दिए जाते हैं। भारी संख्या में होने के कारण मरीजों की यहाँ पर तकरीबन रात के चार पाँच बजे से ही लोग लाइन में लग जाते हैं। हालांकि एंट्री सात बजे से होती है, लेकिन लोग रात में आके यहाँ पे एंट्री के लिए लाइन लगा लेते हैं। तो जैसे ही सात बजते हैं मॉर्निंग के, यहाँ से एंट्री शुरू हो जाती है और सभी लोग यहाँ से मुख्य रूप से एंटर करके Registration काउंटर जो कि चौथी मंजिल पे है, हालांकि cardio विभाग की सभी प्रक्रिया चौथी मंजिल अस्पताल के डी ब्लॉक के चौथी मंजिल पे ही होती है। तो जैसे ही ये सभी मरीज डी ब्लॉक में जाते हैं, वहाँ जो Registration काउंटर है जो कमरा नंबर चार सौ तेईस में है, उसके बाहर लाइन लगा ली जाती है। यहाँ पे काउंटर नंबर एक उन मरीजों के लिए है जो अस्पताल में पहली बार आते हैं, कहीं से रेफर किए हुए मरीज जो अपना इलाज यहाँ कराना चाहते हैं और नए Registration कराना चाहते हैं, वो काउंटर नंबर एक पे लाइन में लगते हैं। साथ में ही काउंटर नंबर तीन है जहां पे पहले से इलाज करा रहे मरीज आके लाइन लगाते हैं, पर ये जो काउंटर है यहाँ पे केवल मेल मरीज होते हैं वही लाइन में लगते हैं। इसी के साथ में काउंटर नंबर चार है, ये भी ओल्ड Patients के लिए ही है, पुराने मरीजों के लिए, पर यह है फीमेल के लिए खोला गया है, तो इस लाइन में केवल फीमेल्स ही लगती हैं। साथ ही आपको बताना चाहेंगे कि Registration की जो टाइमिंग है वो मॉर्निंग में साढ़े सात बजे से लेकर के ग्यारह बजे तक होती है। ये नए Registration की टाइमिंग है, यानी कोई नया मरीज अगर इस अस्पताल में दिखाना चाहता है तो उसे साढ़े सात से ग्यारह के बीच में अपना Registration कराना होगा। साथ ही जो पुराने मरीज हैं वे मॉर्निंग में साढ़े सात से लेकर बारह बजे तक अपनी रिविजिट एंट्री करा सकते हैं। आपको बताना चाहते हैं कि जैसे कि मैंने आपको बताया कि रेफरल हॉस्पिटल होने की वजह से यहाँ पर रेफर किए गए मरीज ही देखे जाते हैं, तो आपके पर्चे पे रेफर क्लियर मेंशन होना चाहिए, यानी कि उस पर्चे पे साफ साफ लिखा होना चाहिए कि refer to GB Pant hospital in cardiology department. Cardiology यानी हृदय रोग विभाग। अगर ये मेंशन आपके पर्चे पे नहीं होगा तो आपका यहाँ नया Registration नहीं किया जाएगा। तो अस्पताल आने से पहले आप एक बार जरूर चेक कर लें कि आपको सही प्रक्रिया से रेफर किया गया है या नहीं किया गया है। अगर नहीं किया है तो Doctor के पास जाके अपने पुराने Doctor के पास क्लियर मेंशन कराएं कि हमें जीबी पंत हॉस्पिटल के कार्डियोलॉजी डिपार्टमेंट में आप रेफर करें, तभी आपका यहाँ पर्चा बनेगा। बहरहाल Registration कराने के बाद आपको जाना होगा Doctor के पास। जो आपका Registration स्लिप होती है, Registration की जो आपको स्लिप मिलती है, उस पर बाकायदा रूम नंबर और Doctor का नाम मेंशन होता है कि आपको किस रूम नंबर में और किस Doctor के पास जाना है। आप जब उधर की तरफ जाएंगे, जैसे कि इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि आप जैसे ही कार्डियोलॉजी डिपार्टमेंट में एंटर करते हैं, उसके बाद यहाँ रूम्स स्टार्ट हो जाते हैं। हर रूम के बाहर रूम नंबर लिखा होता है और आपके पर्चे पे जो Doctor का नाम और जो रूम नंबर मेंशन है, आप वहाँ जाकर वहाँ के कर्मचारियों से मिलेंगे। Doctor के रूम्स के बाहर आपको एक कर्मचारी मिलेंगे जिसे एनओ कहते हैं। एनओ की फुल फॉर्म होती है नर्सिंग ऑर्डरली। जो ये एनओ होते हैं वे आपके पर्चे को जमा कर लेते हैं और सीक्वेंस में पर्चे को लगाने के बाद एक एक करके आपका नाम बुला के Doctor से मिलवाते हैं, जिससे आप अपना इलाज आराम से करवा सके। Doctor बड़ी तसल्ली बख्श तरीके से मरीजों को देखते हैं और इसके बाद Doctor जो भी आपकी प्रिस्क्रिप्शन देते हैं उसको लेकर के आपको यहाँ पे जो pharmacy है उस pharmacy में आप जाते हैं। pharmacy में आप जब जाएंगे तो वहाँ पे भी दो तीन काउंटर हैं। अगर आप कार्डियोलॉजी से संबंधित मरीज हैं तो आपको उसी फ्लोर पे दवाई मिलेगी pharmacy में, पर वे सिर्फ लेडीज़ के लिए है। अगर आप जेंट्स हैं तो आपको तीसरी मंजिल जहां न्यूरोलॉजी डिपार्टमेंट है वहां जाके लाइन लगानी पड़ेगी, क्योंकि जो कार्डियोलॉजी के मेल मरीज हैं, पुरुष मरीज हैं, उनकी दवाई तीसरी मंजिल पे यानी थर्ड फ्लोर पे मिलती है और जो फीमेल मरीज हैं, महिला मरीज हैं, उनकी दवाई चौथी मंजिल पे ही उपलब्ध है। दोस्तों, कई बार आप जब हृदय रोग से संबंधित इलाज के लिए अस्पताल में जाते हैं तो Doctor आपके कई कॉमन टेस्ट लिखते हैं, जिसमें आपका ईसीजी हो सकता है, इको हो सकता है, टीएमटी जैसे टेस्ट लिखे जाते हैं। तो अस्पताल में आप ये टेस्ट कैसे कराएं इसके भी बारे में भी आपको जानकारी दे देते हैं। जैसे कि अगर Doctor आपकी ईसीजी लिखता है तो वहाँ रूम नंबर 426, जो ये आपके सामने रूम दिख रहा है, आप यहाँ जा कर के पर्चा बनवा सकते हैं और उसके बाद अपना टेस्ट करवा सकते हैं। ये 426 में आपका टेस्ट हो जाएगा। इसके अलावा अगर आपको इको लिखी जाती है तो रूम नंबर 425 में जाकर आपको इसकी डेट लेनी पड़ेगी। रूम नंबर 425 में जब आपको इसकी डेट मिल जाएगी तो आपको उसी डेट को गेट नंबर तीन के सामने इको लैब में जाकर के ये टेस्ट कराना होगा। इसके अलावा अगर आपको टीएमटी का टेस्ट Doctor द्वारा प्रिस्क्राइब किया जाता है तो आपको गेट नंबर तीन के सामने जाना पड़ेगा, वहाँ पर भी ये टेस्ट आपका आसानी से हो जाएगा। अगर Doctor आपको ब्लड टेस्ट के लिए कहता है या ब्लड टेस्ट के लिए लिखता है तो रूम नंबर 430 में जाकर आपको ब्लड टेस्ट की स्लिप बनवानी पड़ेगी। ये स्लिप लेके आपको नीचे फर्स्ट फ्लोर पे जाना होगा और वहाँ कमरा नंबर 125 में सभी ब्लड टेस्ट किए जाते हैं। और इन सब की रिपोर्ट जो भी आप टेस्ट कराएंगे, ख़ासतौर पे ब्लड टेस्ट, इसकी रिपोर्ट एक हफ्ते बाद कमरा नंबर 438 से मिलती है। तो आपको सीधा 438 में जाना है और अपनी रिपोर्ट कलेक्ट करनी है। उसके बाद आपको सेम वही प्रोसीजर है कि आप दोबारा आएंगे और अपनी पर्चे को Registration काउंटर में लेके जाएंगे, उस पर रिविजिट करवाएंगे, इस पर आपको स्टैम्प मिलेगी। फिर आप Doctor के पास जाएंगे और वहाँ पे अपना पर्चा एनओ को सबमिट करेंगे। एनओ आपको एक टोकन देगा, टोकन लेके आप वेट करेंगे और जब भी आपका नंबर आएगा तो आपका नाम पुकारा जाएगा, टोकन नंबर पुकारा जाएगा और आप Doctor के रूम में जा कर के आप दिखा सकते हैं अपनी सभी रिपोर्टों को और सभी जो भी आपको समस्या है। तो उम्मीद करता हूँ कि कार्डियोलॉजी विभाग से संबंधित आपको सभी जानकारियाँ मैं दे पाया हूँ। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि ज़रूरतमंद लोगों तक ये वीडियो पहुँच पाए।